पाकिस्तान में एक ऐसा अलाका है जहां दुनिया की किसी भी बंदुक का मॉडल मिल जाता है वो भी बेहत सस्ते दामों में यह अलाका एक ऐसी जगह है जहां अब तक पुलिस भी जाने से बस्ती रही है दर्रा आदम खेल फेसावर से कोई 35 किलोमीटर दूर पहाडों में बस सा चोटा सा सहर यहां की एक मंडी मसूर है लेकिन खाने पीने के सामान के लिए नहीं बंदुकों के लिए यह पाकिस्तान का हतियारों का सबसे बड़ा काला बाजार है चुराई हुए हतियार तो यहां मिलते ही हैं लेकिन हाथ के काम की यहां ज्यादा मांग है रूस की एक 7,000 पाकिस्तानी रुपे में मिल जाती है भारती मुद्रा में इसकी कीमत हुई करीब 45,000 रुपे इसी तरह के 47 गन या 13,000 पाकिस्तानी रुपे यानि 7,000 भारती रुपे में मिल जाती है बेचने वाले इनके टेस्ट फायर करके भी दखाते हैं ग्राग को पूरी तसली के बाद ही वो कुछ बेशते हैं इन हतियार बनाने वालों का धावा है कि इनके कारीगर इतने कुसल हैं कि उन्हें कोई भी हतियार दिखा दें वो उसकी हूबहू नकल कर देंगे हतियार बनाने के लिए ये लोग स्क्रेप यार्ड से मेटल उठाते हैं यह एकसर पुराने समुद्री जाजों का कबाड होता है जिसे इस काम के लिए इस्तमाल किया जाता है आसपास के इलाकों में रहने वालों को भी कोई परेशानी नहीं है क्योंकि इलाका पस्तून भहुल है और पस्तून परवारों में जमानों से हतियार रखने का चलन रहा है एक जमाना ऐसा भी था जब इस बजार में हर अवेद चीज मिल जाती थी फिर चाहे चोरी की गाड़ी हो या फिर फरजी डिगरी 1980 के दसक में यहे बजार काफी फाला फूला अफगानिस्तान से सीमया पार कर मुजाहिद दिन यहां आ जाया करते थे और सोबियत संग के खिलाफ जंग के लिए यहीं से हतियार खरीदा करते थे बाद में इस जगे पर पाकिस्तान तालिबान का कबजा रहा अब पिछले कुछ वक्त से हालात बदले हैं सरकार धीरे धीरे इस इलाके पर नियंतरन करने की कोशिस में लगी हुई है दुकांदार बताते हैं कि कभी यहां साथ हजार से भी ज़्यादा दुकाने हुआ करती थी आज आदी भी नहीं बच्ची हैं सरकार की सक्ती की वज़े से मांग कम हुई है सहर के भार नाके लगा दिये गए हैं जगे जगे लोगों को रोक कर तलासी ली जाती है ऐसे में अब दर्रा आदम खेल से हत्यारों को बाहर ले जाना मुश्किल हो गया है अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा है